हालो गाइज, वेलकम बाक तो मैं चैनल, इन दे लास्ट वीडियो, वी हैट डिस्कस्ट अबाउट सम् फ्रूट और वेजिटेबल्स को इंग्लिश में क्या बोला जाता हैं, हमने वो डिस्कस किया था, सबसे पहले हम कुछ नट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, कि जो नट्स होते हैं, अलग-अलग नट्स के बारे में बात करेंगे, जिनको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, सबसे पहले क्या हैं, वालनट, वालनट को हिंदी में क्या कहते हैं, अखरोट, अखरोट को हम क्या बोलेंगे इंग्लिश में, वालनट, see the next peanut मोफली को इंग्लिश में बोला जाता है पीनट next is almond बादाम को इंग्लिश में बोला जाता है almond next is cashew काजू को इंग्लिश में बोलते हैं and next is pistachio जो pistachio होता है उसे हम इंग्लिश में बोलते हैं pistachio अब हमने कुछ नट्स के नाम भी जान लिये हैं तो क्यों ना तड़का लगाया जाए तो अब हम मसालों की spices के नाम भी सीख लेते हैं So, first one is peppermint peppermint pudina, pudina जो होता है उस English में कहा जाता है peppermint, next is black pepper, काली मिर्च काली मिर्च को English में कहा जाता है, black pepper next is turmeric, haldi, haldi को English में बोला जाता है, turmeric next is cardamom, elaiji, elaiji को हम English में बोलते हैं, cardamom next is whey leaf, तेज पता, जो generally हम क्या करते हैं अपनी सबजी में हम generally उसे flavor के लिए use करते हैं see the next one, clove, long को clove बोला जाता है cumin, jeera, जो jeera होता है, उसे हम क्या कहते हैं, cumin तो यह सब क्या है, spices है, जो हम अपनी daily life में हम अपनी सबजी बनाने में या हम अपनी kitchen में यूज करते हैं so, alright guys, that is the end of the lesson tomorrow, I'll be back with another video with something interesting till then, take care, goodbye